के लिए श्रिमती कुंती देवी जैन, श्री राजीव जैन, श्रिमती मीनाक्षी जैन, कावेरी जैन, उदै जैन, सिविल लाइन्स परिवार दिल्ली सौभागय भक्त श्री अमित जैन, सीए, श्रिमती अंशुल जैन, अंशिका जैन, अनुतर जैन, ग्रीन पार्क परिवार दिल सौभागय भक्त श्री अंशुल जैन, अक्रणा नीदी बंबंदुके मेडो, याते में पूजो मुझा, अम्रीम स्री अधीन आते जिए, अमाच पतारूपे, आम महामुद कुष्टाय, धीपंधर पामधी, धीपा धूपफल अरग सुलेकर, राचत तालिम्र दंग भजा, आदिनाते जी के छरने कमल पर बली बली जाओं मन बचकार आदिनाते जाओं मंधूं अर्गन भाम अर्गन भामाधी यह देना जना अर्गन भामधी टीवी देखने में समय निकल जाता है, अख्वार परणे में समय निकल जाता है, समय की महिमा कहां तक कहों बंधुओं, समय की महिमा कहां तक कहों बंधुओं, गुरु भक्ती करने से समय सुधर जाता है, गुरु भक्ती करने से समय सुधर जाता है। कि हमारे आजियार्यों ने कहा है कि समय का जीवन में बहुत बड़ा मात्व है कि समय कि ऐसा है कि जो एक बार आपके पास से चला गया तो दुबारा आना संफोर नहीं है कि धन दोलत मकान रुपिया पैसा हर चीज आपके पास में आ जाएगी लेकिन जो समय पे जो कार नहीं कर पाए तो दुबारा नहीं आपाएगा पहले अपन लोकिक से चलते हैं जैसे आपके यहां पर आपके बड़े बिटे की साधी हुई और उस समय आपने भूत कुछ किया बरातीयों को सवगत भी किया काई से करते हो बरातीयों सवगत लेघूं कुछ किया ने आधके और लूट जो को सोटें को महरेत जी कोई बात है किसे घर में छाए MSऴ लेक्त फेरी नहीं पता है तो बरातीयों को सवगत्ट किया सब कुछ कर दिया आपने लेकिन उसके μα seguinte कि अपने बेटे की साधी में बाहर का बेंड बुलाना था वो नहीं बुला पाए तो आपको जीवन में मलाल लेता है कि सब कुछ किया लेकिन बेंड नहीं बुला पाया तो मलाल तो हमीसा रहता है कि बरात में बेंड बुला लेता तो पूरा काम हो जाता है लेकिन अब क्या होगा उसके बच्चे का जब नाम करन होगा उसे बेंड बुला लोगे लेकिन साधी में तो बेंड नहीं आएगा न तो इसलिए कहता हूं कि समय एक बार निकल जाए तो दुबारा आता नहीं है यह तो बताई लोकिक भासा आप परमार्थिक धन्म की भास्ता मंदिरी में 48 दिन का बिधान चलता है आज कौन सा नंबर है 12 केने का दाथ पर है यहां से आपको बेला जी जाना था तो आप पहुच गे मुरेना तक यह गौलियर के पहले तक पहुच गया मतलब 25 परशेंट की दूरी आपकी तय हो गई अर्थाद 48 दिन में से 25 परशेंट बिधान आपने पुरे कर लिए आप पूचो कि भाई इस साल ममें नी बठ काया कोई बात नी अगले साल में चोमसा होगा जब पहले दिन से बेढ़ हूंगा हरे ब्urance लेकिन बढ़ी बात निहां कौन सा होगा मलम नहीं तो बचे हुए 36 अंब तो कम से कम 75% का पुन तो मिल जाएगा लेकिन आज इंसान की सोच कैसी है यदि छूड़ जाता है तो बोले जो लोग डेली मंदरी मा भीषिक करने आते हैं उनकी आख लेट खुलती है तो बोलते कोई बात नहीं अभीषिक तो निकल गया है आप सीधा आहर के समय चले जाएंगे अरे भाई अभीषिक छूड़ गया तो कोई बात नहीं पूजा कर लो यदी अभीषिक छूड़ जो चूड़ जो चूड़ दो जो आपके सामने है उसको करने का प्रयास करो तो क्योंकि थोड़ा सा आलुस किया तो पहले वाली चीज छूड़ गई और थोड़ा सा आलस करोगे तो दूसरी वाली चीज अपनी आम छूड़ गई कि एक सच बात दिल से बोलना जब अलारम लगा के घड़ी मोबाईल में आदमी रखता है तो जब घंटी बसती तो आदमी क्या सोचता है पांच मिनिट और सोचाओं सोचता है कि नहीं हर बेक्ति सोचता है मुझे मालूम है कि हम लोग बच्पन नहीं सोचते कि पांच मिन अब पहले तो मूबाईले ऐसा होता नहीं तो घड़ी टंडर मस्ती थी अब तो मूबाईले पांच मिन फिर बसता है और पांच मिन बाद सोचते हैं अभी तो टाइम है दस मिंट और सोचता हूं और दस मिंट बाद सोचते हैं कि आद तो निकल यह कल देखा जाएगा छुड़ो उसका लागा भी बंद कर देता है थ्यान रखिए समय को पहचानी है समय जो है आत्मा को भी समय कहा गिया है जो बेक्ति अपने समय को पहचान लेता है दुनिया में उसकी पहचान अपने याँ बन जाती है और जो विक्ति अपने समय को नहीं पहचानता है दुनिया में उसकी पहचान बनकर भी मिठे जाया करती है इसलिए समय को पहचानने का प्रियास करें और अपनी पहचान खुद बनाने का प्रियास करे एक बार, एक मुनी महराज, चत्रमास पर सस्तंग करा रहे थी, प्रोशन दे रहे थी, उन्होंने कहाँ, एक बेक्टी को खड़ा किया, कि बोले खड़े हो जाओ, और खड़ा हो गया, डर डर के खड़ा हो पता नहीं क्या बोलने माले, यदि सवा चल रही हो मैं किसी खड़ा कर दू, तो कई तो खुष दोते कि चलो महराजी मुझे खड़ा दो कर रहे हैं, और कई सोचते पता नहीं क्या बोलने वाले, दोना तरह के लोग होते हैं, तो खड़ा हुआ, उच्छा महराज ने बोले तुम्हारी उमर कितनी है, बोले 57 साल की, महराज बोले गलत बोल लोगों ने बोला पहली बात तो महराज जी को उमर से क्या लेना दिना है, और उसके बाद हमको हमारी उमर पताओगी, महराज जी कैसे पता, सारे बोले महराज जी आप कैसे कहते हो कि हमारी उमर यह नहीं है, बोले यह बताओ, कि तुमने मंदिर में जाकर धर्म करना का प् लूग करता है उस दिन से उसकी सच मुच की जिन्दगी प्रारंब हो जाती है तो यह बाद चल नहीं थी चोके लगे एक कंजूस सेठ के यह भी चोका लग गया एक सेठ समझते हो उसका पेट कैसा होता है एक बोलते जिसका पेट बड़ा होता होई सेठ होता लेकि आजकल नह इसा नहीं पेट छोटा है तो भी सेठ है तो आपको बतना चाहरा था कि वहां पर आहार हुआ और सेठ इतना बिधर्मीर था कि यदि मालूम जले कि महराजी घर के बाहर से निकल नहीं कमरे के अंदर खुच आता था था थो बहु धार्मिक आ गई तो महराजी पहुचे आह है जारा बज रही और पूछ रही है इतनी सुबह सुबह कैसे आना हुआ तो बहु ने जब प्रश्न किया तो महराज बोले कि समय का कोई भरोसा नहीं था इसलिए सुबह सुबह ही निकल गया सेठ ने बोला भगवान क्या होने वाला है इतने में महराज ने पूछा बहु स कि तुम्हारी उमर कितनी है सेठ बोला महराज जी मैलाओं से उमर पूछ रहे है तो बहु ने जवाब दिया चार साल की क्या कहा सेठ ने बोला महराज तो महराज मेरी बहु भी ऐसी है इतने में उसने पूछा कि तुम्हारे पती की उमर कितनी है बहु से महराज ने पूछ पत्नी मढ़ी होती है आज दो सब चल रहा है तो उसके बाद में उसने पुचा कि तुम्हारी सास की उमर कितनी है बुलेट देड़ साल इस वले ये तो पुरा घूर कल्यूं हो गया पत्धीपनी उमर जाता हो सकती लेकिन सास की और बेटे से छोटी कैसे इतने में आया नंबर ससूर का उसने पूछा कि तुमारे ससूर की उमर कितनी है उसने दोनों कान खड़े कर लिए सास अंदर की अंदर बाहर की बाहर बोले पता नहीं क्या बोलने वाली है बोले पता नहीं क्या बोलने वाली है बोले ससूर की उमर कितनी है मुंनी क्या क्या बाते आप करते हो किसी पागल बग नीं कि मैं आपने अपने से उमर पूछा इस ने आप से पूछा कि सलुवाइब क्यों निकला आइइ आप 11 जाले 11 बजे भर दुफेरे में बोलते हो कि समय का पता नहीं है तो बोले माराज बोले काम करो इसका जवाब संध्यकाल में देंगे हाँ सेड़ जी बोला हाँ दस-पाच आदमी लेके भी होंगा ऐसे मौके पर जो मंदिर निया था वह भी आ जाता है तो पोचे सब लोग तो माराज से सब ने बोला माराज जी कैसे किसी बाते चोकों के बात करवाते हुआ और कैसे कैसे जवाब देते और अब डटते भी नहीं हो तो बोले माराज बोले क्या नहीं हुआ बताईए क्या हुआ है तो छलो क्या क्या नहीं हुआ बताईए बोले आ आप से मेरी बहु ने पूछा कि सुभए सुभए कैसे आना हो गया तो आप साड़े 11 बजी दुफएर को बोल रहे हो कि समय का कोई भरूसा नहीं है हो सकता आपके घड़ी नहीं होगी मैं घड़ी लाके दूंगा तो महराज बोले भाईया तुमारी बहुत तात्विक है धर्म को जानने वाली है बोले समझ गया कि पिछले तीन महीने से रोज प्रोशन में आती है रोज आहर देने आती है इसलिए आप उसके बहु की तारीव तो करोगे महराज पर भी उलेम है यादि लगातार कोई बेक्ती आ रहा है सेवा में तो महराज देखिए आई सोभाई उससे जो डेली भगवान के पास में आएगा तो पुझारी उसको जानने लग जाएंगे के नहीं लग जाएंगे आज लोग राजा स्रयांस कोई क्यों जानते हैं बताएं मुझे क्योंकि सबसे पहले आहार दिया दिता रहा और उन्हें दिया किया लेकिन रुक्ष से राजा स्रयांस दिया तो महरा राण ने बोला ऐसा कुछ भी नहीं हमारे तो सारे बढ़ावने तो बताएंगे कि प्र सब्सक्राइब कर लिया तो उसका ताथ पर यह था कि भाई आप पताह नहीं समय आएगा की नहीं आएगा बुड़ापे का क्या भरोसा आप लोग क्या कहते हो जो करना है आज कर लो कल का भरोसा नहीं लेकिंद धर्म के लिए नहीं दूसरे कारेयों के लिए तो वह बास समझ में आई कि चलो मुनी महराज ने तो इसलिए बोले लिया कि समय का कोई भरोसा नहीं है लेकिन बोले आप जो मेरी बहु लगबग 35-36 साल की हो गई है उससे आपने पूछा कि तुम्हारी उमर कितनी है तो इसने क्या जवाब दिया चार साल कुछ सासू सोचरी मेरी बहु क्या बोलने बाली है तो क्या हुआ बोले चार साल तो महराज बोले इसका अंसर होई देगी पूछा कि रेलमने बहु से पुछा कि भाई क्यों तो मुठ बोले मैंने सुना था जो विखती फिर्म जनुए जनुम लेटा से पूजा होई जब द ध्याल तो वनने पूछहन नहीं करत范 तुबलने उसकी उमर चालू नहीं होती तो सुनने के बाद मुझे लगा कि धरम करना प्रारम करना चाहिए तो मैंने चार साल पे लिए धरम चालूगी है इसलिए मैं चार साल की हो गई तो बोले तेरा पती तीन साल का कैसे है बोले जब मैं साल भर में ध्रम में रचपच गई तो मैंने सोचा कि पती दियो को भी ध्रम में लगाना है तो एक साल बाद मैंने पती दियो को ध्रम में लगाया तो उनकी उमर गर जाकर पती पतनी अपना केल्कुलेशन करके बताना मुझे कर किसकी उमर बड़ी है छोटी है उसके बोले सासु की धेड़ साल कैसी है बोले जब पती भी ध्रम में लग गया पत्नी भी ध्रम में लग गी तो मैंने उसका सासु को में पैदा क्यों नहीं हुआ कि यह मंदरी पहली वाराया हूं। तो मुनी महराज ने का सब को ततास्तु का समझा दिया फिर मुनी महराज ने बहुत से फिर बूछा पूच बोले जाते जाते एक प्रेस्टों और है चाह बोले माराजी हमारे ऐसे पुन्य कहा जो हम तो बासा भाषब हो dus गरम गरम बनता है算वेसाम दुफ्यर में तो ही बहुती बॉले कैसे ब सबस्क्राइब हमने तो जो पुराने अच्छे करम किंठे हैं उसका फल खा रहे ओसका फल भोह रहे हैं इस जर्म इमगे तो हमारे कर में अच्छा कर्म होता ही नहीं चोका लगता ही। पूजा पाठ्ग होती ह已经 है तो ससुरी जी नीका महाराज़ी में नियम लेके जाता हो कि एक मैंने तक लगातार चोका लगाओंगा type ौगा बहुत बड़ी अब ससुरी अब सव्रवी मैपारु बैठे तो उनकी रोटी जो आई उसमें कंकड डाल में फत्तर तो उसने बहु को बहु आज खाना कैसा बना दिया उन्होंने का ससुर जी मैं आपको खाना वह खिलाने का प्रयास कर रही हूं जो आपको अगले जनम में मिलेगा बुले कैसे बुले जैसे कंकड वाले आप इसे मिलेगा ध्यान रखना अपने समय का उपयोग कीजिए कहानी तो बहुत लंबी लेकि सच में बताने का सार यही है कि जो अपने जीवन का समय का उपयोग कर लेता है उसको जीवन में कोई तकलीफ नहीं होती आज घर जाके सारे तत्तो चिंतन मंधन करना और कल मुझे मताते है चल जाएगा कि उमर किसकी कितनी हए सब शाओं बताना चल जाएका किसकी किसकी इसकी एसा ना हो इभचों की और मावश्याद निकल जाए ऐसा भी होता है कि बच्चों की मामावश्चक्रयूरती उनके पुत्र आधियनात भगवान उसके वदल्य क्याव होता है सारा तो अध्यान रखिएगा ऐसा भी हो जाए तो कोई बड़े आश्चर की बात नहीं है तो जिस दिन से जीवन में धर्म की शुरुआत हो गई उस दिन से आपका जीवन सार्थ तक हो जाता है अब माराजी वसमें आते हो पुश तो माराजी आपकी उमर कितनी है कोई बोता दू साल हम बोलते चॉवीस साल तो सोस्थे हैं का पुन्य अर्जन करने का प्रयास करें तो यही आपकी सेवा हो जाएगी जिन्दगी में प्रतेक ब्यक्ति को जिसने जैनकुल में जनम लिया है पांच्छे कार जरूर करने का प्रयास करना थी सभी कानखोड़के स्टों बहुत अच्छी बात है जिसने जीवन में अपने प अजिनके जाए जाए जीवन में में है जाए पांच्छी दैक पीन करने टेंगला के यह are aun साख्षाद मिरादमाने तिनके पाओं चर्णों में मन से वचों से खाय से बड़ी भक्ति पूरत हर्गन ये पामिति देश्वाः उदय जैन सिविल लाइन्स परिवार दिल्ली सौभाग्य भक्त श्री अमित जैन सीए श्रिमती अंशुल जैन अंशिका जैन अनुतर जैन ग्रीन पार्क परिवार दिल्ली